राम जी, कैसे हो? और सुनाओ, घर पे सब ठीक ठाक हैं? आप ठीक हो sir?
Sir thank you very much.
तो सर देखो, मेरा यहाँ जबलपुर फर्स्ट टाइम आना हुआ है।
जी
सर ने हमको इनवाइट किया तो हम आए।
जी जी।
सर ने हमारा बहुत अच्छा से welcome किया, ठीक है। तो सर मेरे से पूछ रहे हैं कि यूट्यूब की अर्निंग क्या है। शॉप भी चलाता हूँ।
सर तो क्या आपने यूट्यूब खोला और अगले महीने अर्निंग चालू हो गई थी क्या आपकी?
नहीं, छः महीने लगे थे मेरे।
तो ये बताओ ज़रूर, क्योंकि लोगों को तो ये भ्रम होगा कि मैं यूट्यूब खोल लूँ और फिर वो बाद में फिर बोलेंगे यार इस
देखो उस दौरान नया नया था सब।
जैसे सर एक लोगों की सोच होती है, आमतौर पे एक इंसान ये सोचता है कि अगर आप अच्छे हो तो सबको ही अच्छे लगने चाहिए, पूरी दुनिया को अच्छे लगने चाहिए। और आपके कमेंट्स पर पर ऐसा क्यों कभी-कभी लगता है कि कुछ नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, जबकि आप ऐसा नहीं है कि इंस्टीट्यूट के प्रमोशन पे की बात नहीं है, आप पर्सनल अगर आप अपना ब्लॉग या कहीं भी डालते हैं तो एक दो लोग कहीं ना कहीं ऐसे मिल ही जाते हैं, तो ऐसा क्यों सर? आप दुनिया के हिसाब से तो अच्छा आदमी से बल अच्छा होगा, तो ऐसा क्यों है?
दूसरी चीज, आप Facebook से कितना कमा लेते हो?
जी।
Facebook हाँ।
Facebook से मैं सर Facebook में अभी तक मैंने अपने चैनल जो Facebook का जो पेज है, जो एक लाख सब्सक्राइबर है, उसको मोनेटाइज नहीं किया मैंने अभी तक।
अच्छा जी, मोनेटाइज नहीं किया।
नहीं, बिल्कुल नहीं किया, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है मोनेटाइज करने की, और ना ही मेरा दिमाग अब हर जगह से पैसा कमाना नहीं है, मेरा दिमाग हर जगह से अब प्रमोट करना है। मैं चाहता हूँ कि लोगों को जो गलतफहमी है कुछ लोगों को, कुछ लोगों की वजह से AsiaTelecom को, वो ना रहे।
हाँ वो तो देखो, नहीं देखो सर, ऐसा होता है, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है।
सिर्फ जी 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 जी।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? देख तो रहे होंगे आप, यहाँ हमारे साथ में है ajay, और ajay ने अपने YouTube से काफ़ी नाम कमाया है। देश मोबाइल रिपेयरिंग में इनको मैथिली बॉय के नाम से जानता है, मैथिल बॉय, मैथिल बॉय के नाम से जानता है।
मैथिल बॉय।
और यहाँ पर इन्होंने शुरुआत कैसे की, आ, क्या ये इनकी प्लानिंग है, कहाँ से ये आए हैं, क्या एजुकेशन है, सब कुछ आप हम इनसे पूछेंगे पर्सनल। और सबसे बड़ी बात कि इनकी यूट्यूब की अर्निंग कितनी है, कि आप अगर इन इन जैसे बनना चाहते हैं, आप अगर चाहते हैं कि आप भी एक यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, क्योंकि ये जो वीडियो है ये सिर्फ मोबाइल रिपेयरिंग से जुड़ा नहीं है। ये वीडियो क्योंकि मेरे पर्सनल चैनल पे मैं चला रहा हूँ, ये वीडियो देश के उन सारे बच्चों के लिए है जो स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हैं और जो यूट्यूब के माध्यम से चाहते हैं कि हम कुछ अर्निंग कर सकें। तो thank you very much sir आपका पहली बात जबलपुर आने के लिए। और अभी सर मेरी लैब में बैठे हुए हैं यहाँ पर, पर्सनल मेरे घर के पास, घर के अंदर जो लैब है। सर मुझे बताइए कि एमपी में जबलपुर में पहली बार आना हुआ आपका यहाँ पर?
राम राम जी, कैसे हो? और सुनाओ, घर पे सब ठीक ठाक हैं? आप ठीक हो sir?
Sir thank you very much.
तो सर देखो, मेरा यहाँ जबलपुर फर्स्ट टाइम आना हुआ है।
जी
सर ने हमको इनवाइट किया तो हम आए।
जी जी।
सर ने हमारा बहुत अच्छा से welcome किया, ठीक है। तो सर मेरे से पूछ रहे हैं कि यूट्यूब की अर्निंग क्या है।
सर मैं सबसे पहले ये जानना चाहता हूँ, आप अपने बारे में पहले बताइए खुल के कि आप कहाँ से हैं, आपकी एजुकेशन क्या है, आपकी शुरुआत क्या है, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं ये बात।
मेरा नाम ajay कुमार है और मैं पलवल हरियाणा से हूँ और मैं हाई क्लास ओनली क्लास तक पढ़ा हूँ। कुछ घर में रीजन थे जिस वजह से घर वालों ने पढ़ाया, पर मतलब मैं अवॉइड नहीं कर पाया, पढ़ाई में दिमाग से बाहर थी पढ़ाई ओनली, ठीक है। तो उसके बाद मैं 2007 में इस फील्ड में आ गया मोबाइल में। मैं बुलंदशहर 15 दिन रह के आया था, सिर्फ 15 दिन। पापा जी के गुरुजी थे व्यास जी, तो उनके उनके परिवार का काम था अमेरिका में बिल्लियों का, तो उनका एक लड़का अमेरिका के अंदर वो मोबाइल का काम करता था। तो उनका लड़का, चाचा ताऊ उनका लड़का काम सीख के तो उसने बुलंदशहर में काम कर लिया। तो कोर्ट के पास उनकी दुकान है, अच्छा खासा नाम था जिस दौरान उनका काम था। तो मैं सिर्फ 15 दिन रह के आया था। पहले हमारी परचूने की दुकान थी, पापा जी फौज से रिटायरमेंट होके आए तो उनको बहुत शौक था कि बिजनेस करना।
जी।
तो बिजनेस में ऐसा होता है कि लॉस प्रॉफिट होता रहता है, तो तो उसमें कुछ ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ।
हम्म।
तो मेरे को एक मन में जुनून ये आ रहा था कि मेरे को दुकान ओपन करने की।
कुछ और करें। हम्म।
तो पापा बोल रहे कि यार अब तू ठीक है, तेरा मन है तो ये कर ले। तो हमने लाइन चेंज कर दी तुरंत एक महीने के अंदर ही अंदर।
हम्म।
तो उसके बाद में मैंने मोबाइल का काम किया, अच्छा खासा पैसा कमाया मोबाइल की लाइन में। जिस दौरान नोकिया के फ़ोन चलते थे, सबसे पहले नोकिया सैमसंग के जो फ़ोन होते थे कीपैड वाले, ठीक है। जिस टाइम पे टाटा था, रिलायंस था, जिसमें C C C D M में फ़ोन होते थे, जो पेपर सिम होती थी, भाई बहुत तगड़ी कमाई थी कि मुझे पता कि कितनी अर्निंग मैं कमाता था पर डे का।
बिल्कुल।
मैं ये लगा लो उस दौरान दो हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये मायने रखता उस टाइम का, उस टाइम का। अब की नहीं, अब तो आज आप आज की डेट में आप पर डे का हज़ार रुपये भी, दस हज़ार रुपये भी कमा सकते हो पर डे का, ठीक है, अगर आप पे काम अच्छा आता है तो। तो उस टाइम मैं बहुत सारा अच्छा खासा ग्रो हुआ। तो उस दौरान कुछ दिन बाद हुआ कि यार अब कुछ मतलब फ़ोन अपग्रेड होने लगे यार, हर चीज़ अप, अप, अपग्रेड होने लगती है हर चीज़ में। तो उस दौरान में कि यार अब तो हमने कहीं सीखा नहीं, सीखा तो सिर्फ 15 दिन सीखा और फिर मैं कि यार कभी किसी इंस्टीट्यूट में गए नहीं या कुछ वैसे कभी सोचा नहीं कि कभी इंस्टीट्यूट में जाना पड़ेगा इस लाइन में कैसे। तो दिल्ली सामान लेने गए फर्स्ट टाइम, तो वहाँ पे देखी थी किताबें रंग बिरंगी कलर छपी हुई, जैसे लोग लोग बाग वो भी जो टेक्निकल्स होते हैं वो अपनी किताबें बना के करते हैं।
मोबाइल जंपर, मोबाइल जंपर, हाँ, ये सब किताबें। बिल्कुल।
तो हाँ, तो उस टाइम होता था नोट चार्जिंग ऐसे करना, कीपैड करना तो ऐसे करना, आईसी चेंज करनी तो ये करना, नेटवर्क करना तो ये करना।
नोकिया के टाइम के ज़माने की तरफ था।
तो वो सारी चीज़ देख के बहुत अपग्रेड मैंने अपने पलवल के अंदर, पलवल के अंदर कुछ गिने चुने नाम थे। सबसे फर्स्ट पे आता था कैलाश, उसके बाद में आता था गोयल टेलीकॉम। गोयल टेलीकॉम दुकान थी, लेकिन वहाँ पे चार पांच लड़के रहते थे, वो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर करते थे। तो शायद तीसरे नंबर पे मेरा नाम आता था पक्का, इतना मुझे पता कि क्योंकि उस दौरान मैं दुकानदारों का और कस्टमरों का खुद काम करता था। एक ही दुकानदार, चाहे वो होडल से हो, मेरे इलाके से होडल, चांट, घोड़ी, चार चार पाँच पाँच दस दस बारह बारह फ़ोन एक साथ लेके आता था और मैं उनको रिपेयर करके देता था। चाहे उसमें सॉफ्टवेयर था चाहे हार्डवेयर था, कुछ भी था वो मैं करके दे, क्योंकि वो नहीं कर पाते थे जब मैं वो करके उनको दे देता था।
दूसरों के काम आप करते थे।
हाँ, दुकानदारों के होलसेल रेट में।
हाँ जी।
तो वो अच्छा खासा किया। उसके बाद में मतलब 2019 आ गई, मतलब अच्छा खासा रनिंग चला, कोई दिक्कत नहीं है। तो कोई फॉल्ट था मेरे को मिल नहीं रहा। तो उस टाइम मतलब सत्रह में, शायद सत्रह में अठारह में जियो अपने पैर छोड़ चुकी थी और उस टाइम यूट्यूब का हल्का हल्का सा क्रेज चल रहा था लोग बागों के, क्योंकि जियो ने ही सबको स्मार्ट बनाया, जियो ने, और किसी ने नहीं बनाया, जियो ने।
बिल्कुल बिल्कुल।
कोई हाँ,
फ्री जो दिया है यूट्यूब चलाकर, जो बफर जो बफरिंग खत्म की है, वो सब जियो की वजह से है।
सोशल मीडिया जो आज आपको मिल रहा ना, ये प्लेटफॉर्म मिल रहा है जियो की वजह से, और कुछ नहीं है, मुकेश अंबानी की वजह से जो भी है।
बिल्कुल।
नहीं, पहले हम एक महीने का नेट का रिचार्ज अलग कराते थे, कॉलिंग का अलग कराते थे, एसएमएस का अलग कराते थे।
और सिर्फ और गरीब लोग नहीं करा पाते थे, अमीर लोग करा पाते थे, ये सारी चीज़ें भी हैं।
हाँ,
और छोटे स्तर पे फोर जी फ़ोन भी आए तो
तो कुछ चीज़ मतलब उस दौरान मैंने एक फॉल्ट देखा, मैं कि यार ये नहीं मिल रहा, कहाँ ढूंढूं, किसको ढूंढूं, मतलब किससे पूछूं।
हम्म।
तो मैंने एक यूट्यूब खोला, उस पर लिखा और वो आ गया, और वो ट्रिक मेरे को सही लगी। मैं कि यार जब ये ऐसे कर सकते तो क्यों हम क्यों नहीं कर सकते, मैं कि क्या चीज़ है।
हम्म।
उस दौरान रीज़न ये था कि भैया एक हज़ार घंटे और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा करना था अगर अर्निंग करनी है तो यूट्यूब से।
हम्म हम्म।
तो जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मैंने शेयर किया, शेयर सब चीज़ से लेके, मतलब फ़ोन को कैसे, कोई लाइट आईसी, कोई चार्जिंग आईसी, कुछ भी सब कुछ मैंने किया। और उसके बाद में मोनेटाइजेशन शुरू होगी, अर्निंग स्टार्ट होगी। फिर कुछ वो भाई बोलते कि भाई हमें सॉफ्टवेयर का काम सीखना, कौन सा डोंगल है, कौन सा टूल है, तो मैंने ले रखे। तो फिर मैंने एडवाइस देना स्टार्ट किया लोगों को। एडवाइस मेरी को अच्छी लगी, क्यों दी? क्योंकि जो फर्स्ट टाइम इस लाइन में आता था ना पहले, वो लुटता था, रियलिटी में लुटता था। हम दिल्ली जाते थे, हमें कुछ पता नहीं होता था। हम एक यू एच के डब्ल्यू जो नोकिया का होता था उसे इंस्टॉल कराने के अलग पैसे देते थे और उसे सीखने के लिए एक घंटे के लिए तीन या चार हज़ार रुपये अलग देने पड़ते। मतलब सत्तर किलोमीटर है दिल्ली से और पलवल मेरे शहर का हो, जो सीख के आया वहाँ, जब तो हाँ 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 सब ओके, घर आके उतरा देखा तो ब्लैंक, खाली, सब कुछ खाली। मैं कि यार कैसे करें, तो वो भी किया और उसके बाद अच्छा खासा रिस्पॉन्स रहा। मतलब ये चीज़ है मैं कि ऐसे पहले ये चीज़ लो, ये लो सर, हमने टूल तो डोंगल तो ले लिया, इसे चलाएं कैसे, इंस्टॉल करें कैसे। तो मैंने part by part video banana start किया, अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिला सर। आज उसकी वजह से मैंने अच्छा खासा नाम कमा लिया। सत्तर के सब्सक्राइबर थे, फिर उसके बाद सत्तर हज़ार सत्तर हज़ार के सब्सक्राइबर थे। फिर उसके बाद में एक समस्या ये आ रही थी लोग आगों की, ओप्पो की, ओप्पो रियलमी की, जो वो फ़ोन ऑनलाइन होते थे। तो जेड एक्स मलिक का एक टूल आया था, Z S I S P pin out करके, तो उसके ऊपर बहुत मतलब लोग बाग ओप्पो ए थ्री एस कैसे अनलॉक करें।
Z S I S P pin सही बात है।
ओप्पो ए थ्री एस में दो वर्जन थे, दो वर्जन थे मॉडल, पर पहले उनका जो अपडेट था वो यूएसबी से हो जाता था, फिर उसके बाद में वो यूएसबी वाला बंद हो गया, तो आईएसपी पिन आउट से होता था, चाहे यूएफआई बॉक्स या यूएफएस बॉक्स, मतलब ईजीजी टेक सॉरी मडूसा वगैरह वगैरह, आईएसपी पिन आउट से अनलॉक होता था, कोई और तरीका नहीं था।
हम्म। जी टेक
तो उस दौरान जेड एक्स मलिक सर का एक टूल आया था, वो टूल से मैंने वीडियो बना के डाली, अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिला सर को भी और मेरे को भी।
टूल आया सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर के साथ।
अब इस लाइन में जब मैं जो मार्केटिंग वीडियो बना रहा हूँ, जैसे अब आप देख रहे हो कि या कैसे कोई प्रमोशन वीडियो, तो उसके बाद में जेड एक्स मलिक सर से मेरे को एक microscope लेनी थी, क्योंकि ज़रूरत थी या नीड थी, काम करना था, बिना microscope के काम नहीं हो सकता आज की डेट में रियलिटी में, ठीक है। तो उसके दौरान मैंने सर से एक जेड एस आई मतलब सॉरी वो microscope परचेज करने गया, तो मैंने ही बोला था कि सर एक वीडियो ना बना ले हम ऐसे यूट्यूब पे घेरने के लिए, तो वो वीडियो घेरी। तो आज इस लाइन में आप मेरे को देख रहे हो, तो वो जेड एक्स मलिक और निकोडा मोबाइल की वजह से मैं इस फील्ड में आया हूँ। जो आप ये मेरे को देख रहे हो या मार्केट में या किसी की प्रमोशन वीडियो देखते हो या कुछ देखते हो, ये था सर मेरा सफ़र।
बहुत लंबा सफ़र था, बहुत कुछ देखा है आपने, उतार चढ़ाव भी आए लाइफ में इसमें।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, मैंने ऐसे ऐसे दिन देखे हैं कि शायद क्या बताऊं कि ऐसे ही हैं कि मैंने गरीबी भी देखी है और मैंने अमीरी भी देखी है, ठीक है। क्योंकि मैं मतलब एक तरीका से बोल सकते हो मैं, मेरा बैकग्राउंड बहुत अच्छा, पर बैकग्राउंड कभी-कभी किसी कारण भी इसी ख़राब भी हो सकता, किसी के साथ भी हो सकता। ये तो उतार चढ़ाव आते रहते हैं ज़िंदगी में।
हम्म।
पर जो मैं ये चाहता हूँ कि जो हमारे घर वाले बहुत अच्छे हैं, माता पिता जो मेरे बहुत ही अच्छे हैं, शायद भगवान हर किसी को ऐसे ही माता पिता दे, बस।
आ, चलो एक बात मैं सब लोगों के से जानना चाहता हूँ, नहीं चलो एक बात मैं जानना चाहता हूँ, बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि सर आप कमाते कितना हैं, मतलब आपकी अर्निंग क्या है, कहाँ से कमाते हैं, क्या आप फ़ोन रिपेयर करके कमाते हैं या यूट्यूब से कमाते हैं, और यूट्यूब से कमाते हैं तो कितना कमाते हैं, थोड़ा प्लीज़ बताइए।
देखो चलो मैं सबसे पहले बैकग्राउंड पे आ जाता हूँ। पिताजी मेरे आर्मी से रिटायरमेंट है, अच्छी खासी पेंशन आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है कैसी भी।
जी।
पापा मेरे को नहीं चाहते कि वो घर, तू घर से बाहर जाए।
हम्म हम्म।
पिताजी मेरे अगर जाता हूँ तो बोलता तू इकला नहीं जाएगा, तेरे साथ में जब भाई कोई ना कोई जाएगा।
कोई ना कोई जाएगा।
मैं नहीं चाहता कि हाँ, छोटा भाई है मेरा, वो मैकेनिक इंजीनियर है, और जो मेरी मेरे से छोटी सिस्टर है उसने BSc, MSc, BEd final, TET वगैरह वगैरह बस सब कुछ क्लियर है।
हम्म। इनके भाई भी मैकेनिकल इंजीनियर हैं, है ना?
मतलब हमारे घर में सब एजुकेटेड बंदे हैं, कोई ऐसे नहीं कोई कि भाई अनपढ़ है, बस मैं ही एक अनपढ़ रह गया।
हम्म।
<laughs> ठीक है ना? तो और <laughs> और रही बात भाई कि अर्निंग की, मेरी यूट्यूब से अर्निंग कितनी आती, तो मैंने अभी तक लास्ट यूट्यूब से पचास हज़ार रुपये महीने के, महीने मतलब वो तो डॉलर अप डाउन होते रहते हैं, बाकी इतने
अमीर अनपढ़। अर्निंग महीने के। डॉलर तो बढ़ रहे हैं, अप डाउन क्या है, तो आप ही हो रहे हैं, 79 चल रहा है अभी मेरे ख्याल से रेट।
ठीक है जी, ये है। और स्पॉन्सर वीडियो होती हैं भैया, अच्छी खासी मौज आ रही है ज़िंदगी में, कोई टेंशनबाजी नहीं, किसी चीज़ की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं अपनी शॉप भी खोल रखी, शॉप भी चलाता हूँ।
तो क्या आपने यूट्यूब खोला और अगले महीने अर्निंग चालू हो गई थी क्या आपकी?
नहीं, छः महीने लगे थे मेरे।
तो ये बताओ ज़रूर, क्योंकि लोगों को तो ये भ्रम होगा कि मैं यूट्यूब खोल लूँ और फिर वो बाद में फिर बोलेंगे यार इस
देखो उस दौरान नया नया था सब कुछ, जिसके भी चैनल ग्रो हुए ना वो जियो की वजह से, और जियो दो तीन सालों में सबको ग्रो करा दिया। लेकिन इस टाइम अगर आप यूट्यूब पे आओगे तो बहुत ही लक बाई चांस है, तुम्हारा नसीब ही जाग गया तो एक अलग बात है। नसीब कैसे जाग गया? कोई आपने कोई ऐसी वीडियो बना के घेरी कि वो वायरल होगी, एक एक ही वीडियो वायरल होगी और सब सबने सबको मतलब आपको एक ऐसी पहचान देगी कि वो यूट्यूबर, वो इंसान, वो चाय वाला या वो हेयर कट करने वाला या वो कोई एडवाइस देने वाला, एक ही वीडियो आपको ऐसा वायरल कर सकती है, या नसीब हुआ तो बहुत कुछ हो सकता है, और बाकी नसीब भी निर्भर करता है। लेकिन यूट्यूब पे इस टाइम इतना अच्छा सफ़र नहीं है कि आपने आज चैनल क्रिएट किया और आपको अगले महीने से पेमेंट आना स्टार्ट हो गया और अगले महीने से स्पॉन्सर वीडियो आने स्टार्ट होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नॉलेज होनी चाहिए, ये कंटेंट है, सही कंटेंट हो, सच हो,
नॉलेज भी सब चीज़ भी होनी चाहिए। अब देखो, अब मेरा चैनल ग्रो क्यों हुआ? क्योंकि मुझे मोबाइल की जानकारी थी, तो मैंने ये सारी चीज़ें करके बताई हैं। और मेरी वीडियो देख के मेरा कोई सब्सक्राइबर मेरे को कहीं मिलता या मेरे से फ़ोन पे बात करता मेरे को बहुत अच्छा लगता, वो बोलता या कमेंट करता, सर आपकी वीडियो से मैं आज पैसा कमा रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मेरे को कोई बोले कि सर आपकी वजह से, आपकी वजह से मुझे बहुत फ़ायदा और आज भी मैं पैसा कमा रहा हूँ, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। अगर सर से, सर गुरु हैं और इनसे कोई काम सीख के जाए और वो काम करे अपने इलाके में और किसी को बोले कि मैं एशिया टेलीकॉम इंस्टीट्यूट गया था और वहाँ आज, आज उनकी मेहर है जो मैं यहाँ पे बैठ के पैसा कमा रहा हूँ, तो सर को कैसा लगेगा? कैसा लगेगा?
बहुत बहुत अच्छा लगेगा।
लगेगा ना कि भाई हाँ मैं कुछ अच्छा काम कर रहा हूँ।
और वो जुनून और बढ़ेगा हमारा, और मेहनत करने का जो हमारा जज्बा है वो थोड़ा बढ़ेगा ऑब्वियस है कि।
हाँ। जी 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 जी।
अब मैं एक लास्ट सवाल इनसे करना चाहता हूँ, बिल्कुल लास्ट। जैसे सर एक लोगों की सोच होती है, आमतौर पे एक इंसान ये सोचता है कि अगर आप अच्छे हो तो सबको ही अच्छे लगने चाहिए, पूरी दुनिया को अच्छे लगने चाहिए।
हम्म। हम्म।
और आपके कमेंट्स पर, पर ऐसा क्यों कभी-कभी लगता है कि कुछ नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, जबकि आप ऐसा नहीं है कि इंस्टीट्यूट के प्रमोशन पे की बात नहीं है, आप पर्सनल अगर आप अपना ब्लॉग या कहीं भी डालते हैं तो एक दो लोग कहीं ना कहीं ऐसे मिल ही जाते हैं, तो ऐसा क्यों सर? आप दुनिया के हिसाब से तो अच्छा आदमी से बल अच्छा होगा, तो ऐसा क्यों है सर, थोड़ा बताइए।
देखो, हर कोई इंसान हर किसी के लिए अच्छा नहीं हो सकता।
भैया की और मेरी आज बन रही है, शायद कल ना बने, तो ऐसे थोड़ी है कि मेरे लिए ख़राब हो गए, मैं ख़राब हो गया कि इनसे मेरी नहीं बन रही या मैं इनको फ़ोन नहीं कर रहा या बात नहीं कर पा रहा, ठीक है।
नहीं, हम तो एक दूसरे को जानते हैं, वो लोग जो आपको जानते तक नहीं है और जो आपको देखकर ही डिसलाइक कर रहे हैं या जो कमेंट पे, उन लोगों के लिए क्या कहना चाहोगे?
उनकी भैया मेंटली मैं कुछ नहीं कह सकता, ऐसे भैया उनको राम राम, क्योंकि उनका मेंटल स्क्रू लूज हो चुका, उनसे मैं कुछ नहीं कह सकता।
<laughs>
बहुत ऐसे हेटर्स या कुछ हैं, उनका मैं कुछ नहीं कर सकता और वो हमेशा ऐसे ही रहेंगे, उनका कुछ नहीं हो सकता। पर एक है कि
नहीं तो आप, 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 आपको आप ऐसे लोग जो कमेंट करते हैं, क्या आपको उनके लिए खास तौर पे वीडियो बनाना चाहिए? क्या आपको अपने आप को हर समय जस्टिफाई करना चाहिए?
नहीं नहीं नहीं, अगर हम अगर हम उन्हें जितना पॉजिटिव लेंगे, नेगेटिव को जितना पॉजिटिव लेंगे, उल्टा हम नेगेटिव में चला जाएंगे।
बताइए।
मेरी वीडियो जितनी भी है मेरे चैनल पे, मैंने किसी का कमेंट आज तक कोई रिमूव नहीं किया। किसी कोई मेरे को गाली दे दे तो मैं उससे नहीं बोलता कि तूने गाली क्यों दी, या कोई मेरे ब-, ब-, नीचे कमेंट करके बोले कि ये तो गलत है, मैं इग्नोर कर देता हूँ। मैं पढ़ता सबको हूँ, मैं देखता सबको हूँ, मैं जस्टिफाई करूँगा उनका प्रमोशन हो जाएगा।
नहीं, आप अपने आप को जस्टिफाई क्यों नहीं करते हो?
<laughs>
AsiaTelecom का यही कहना है। आप लोग कहते हो कि सर एक ने आपके लिए वीडियो बनाई, तो हम उनका जस्टिफि-, जस्टि-, जस्टिफिकेशन क्यों दें एक जन के पीछे? हजारों आप देख रहे हो और एक जन के पीछे हम जस्टिफिकेशन नहीं देना चाहते। और कोई ऐसा नहीं होता जिसको हम जवाब दें और सवाल उसके जवाबों के सवाल दें, ऐसा कोई भी नहीं है भाई यहाँ पर।
सिंपल सी बात है, पांच उंगलियां ये बराबर है क्या? और कभी नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती। एक बैच में, मतलब एक क्लास के अंदर सेक्शन होते हैं, हर क्लास में आठवीं क्लास के तीन सेक्शन हैं, तो ये थोड़ी है कि तीनों सेक्शनों में से सब टॉपर ही होंगे। एक जो ए सेक्शन होता उसके अंदर सबसे अच्छे बच्चे होते हैं, जो बी सेक्शन होता उसके अंदर थोड़े मीडियम होते हैं, और जो सी सेक्शन होता सबसे लो होते हैं। लेकिन पास भी सी में से भी होते हैं, बी में से भी होते हैं और ए में से भी होते हैं, और फेल भी ए में से भी होते हैं, बी में से भी होते हैं और सी में से भी होते हैं।
सही बात है।
ऐसा कुछ नहीं है कि भाई बी वाला सेक्शन है तो टॉप निकलेगा, ऐसा कुछ नहीं है जी।
अच्छा, मैं, मैं अपनी बात करूँ तो मैं मेरे स्कूल में मुझे चीफ गेस्ट बनाया गया था और जिस स्कूल में मैं पढ़ा हूँ और उसके इतिहास में पहला स्टूडेंट मैं रहा हूँ जिसमें मैं पहला चीफ गेस्ट बना हूँ, और जो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। मैं <laughs>
बहुत मानने वाली बात है कि स्टू-, स्कूल का स्टूडेंट चीफ गेस्ट बन रहा हो।
जी, आप पंद्रह सत्रह आप, आपके पंद्रह अगस्त में मेरा वीडियो भी डाला होगा इसी चैनल पे। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ उस क्लास में साठ बच्चे थे और साठ बच्चे में अगर हम इनकम की भी बात करेंगे तो अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आज भी नौकरी के दर बदर भटक रहे हैं सर।
अच्छा,
तो पढ़ाई एक ही क्लास में की है पर सोच हमने अलग रखी है।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, देखो बी पॉजिटिव रखो अपने आप को, और दूसरी चीज़ है नेगेटिविटी को छोड़ दो, कुछ नहीं रखा इन चीज़ों में।
बिल्कुल, कुछ नहीं रखा है।
और जो आप अपने माता पिता के साथ, घर वालों के साथ चलोगे, जो वो कहते हैं वो काम करो, हमेशा आगे बढ़ जाओगे। और नेक नीयत से काम करो, बस यही आपका होना चाहिए।
अगर कभी आपने देखा कि मजदूर मजदूरी करने से या उनसे करने से वो बन सकता, आगे बढ़ सकता? नहीं बढ़ सकता। भाई मेहनत भी ज़रूरी है, ईमानदारी भी ज़रूरी है और नेक नीयत भी ज़रूरी है। अगर ऐसे मजदूरी करने से वो होता तो जो मजदूर होता वो कितना बड़ा वो बन जाता। या जो बोलते हैं कि पंडित इतने वो करते हैं तो वो अपना ही अपना कर लेते, दूसरा को कुछ नहीं करने लेते।
तो वो तो दुनिया में भगवान बन जाए, वो तो अगली बार मैं राजा बनकर पैदा हूँ।
हाँ। हाँ, तो मतलब ये मतलब अब कुछ बंदे पॉजिटिव वो मत लेना कि भाई पंडित, मैं भी मैं मैं भी मैथिल बर, सब कुछ होना चाहिए।
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल मत लेना भाई, पूजा पाठ इतने सब कुछ।
मैं भी मैथिल ब्राह्मण हूँ, मैं भी एक उसमें आता हूँ कि उसकी कोई बात नहीं है।
हाँ, और मैं तो महादेव का भक्त भक्त हूँ बहुत ज़्यादा, मेरे को तो देखा ही होगा।
हाँ। <laughs> ठीक है।
मैं आ, आ, यहाँ पर आया ajay सर इतनी दूर से, मैं thank you very much sir, आपने हमें इतना टाइम दिया। और सच बताओ कि आपको ये नहीं पूछूंगा कैसा लगा, आपको ये पूछूँ कि आपको हमारे साथ कैसा लगा।
मुझे फर्स्ट टाइम बहुत अच्छा लगा आपके साथ में मिलके।
जी
सेक दूसरी बात ये है कि मैं कई बार बोल चुका हूँ और आप एक रूगलेशन वाले बंदे हो, जैसे एक हर चीज़ का रूगलेशन होता ना कि इस टाइम पे आना, इस टाइम पे जाना, इस टाइम पे खाना, इस टाइम पे सोना, वो पूरा जैसे मेरे फादर होते हैं, अगर वो फौजी हैं, मेरे पिताजी फौजी हैं, तो हम हमें पता है कि रूल क्या चीज़ होती है, किसी को नहीं पता होगा रूल, हमें पता है कि रूल क्या चीज़ है।
सही बात।
जो मेरे फादर ने एक बात बोल दिया ना, जो कमेंट कर दिया, वो ही रहेगा, उसे कोई चेंज नहीं कर सकता, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए। एक लास्ट ही ऑप्शन है कि कुछ वो अपनी मर्जी से कुछ कह दें, तो हम भी कुछ नहीं कह सकते। हम अपने पिताजी के सामने कभी ये नहीं बोल सकते कि ये ऐसे है, तो जैसे उन्होंने बोल दिया वो फाइनल है, रूल is rule.
और आज भी इंडिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने पिता के सामने दारू पी रहे हैं, जो अपने पिता के सामने कुछ भी कर रहे हैं और पिता उनको कुछ बोल नहीं पा रहे हैं और वो बिगड़ चुके हैं पूरी तरीके से, और बाप यही कहता है कि मेरा बेटा मेरे हाथ से निकल गया है।
हम्म हम्म
सो ये गलती तुम्हारे बेटे की नहीं, ये गलती तुम्हारी है।
हाँ।
तुमको एक टाइम पे स्ट्रिक्ट होना चाहिए था, और तुम ये सोचोगे कि बेटा बड़ा हो गया हाथ नहीं उठाना, तो ये बात गलत है। तुमने बेटे को बड़ा किया है।
हाँ, और देखो सुनो, मेरे पिताजी हैं, मेरी शादी होगी, मेरे बच्चे भी हैं, वो ये नहीं कि शादी होगी बच्चे हो गए कुछ नहीं, वो जब चाहे जब चटकार देते हैं, वो ऐसी कोई बात नहीं है इसमें। हाँ हाँ बिल्कुल।
हम भी चटकते हैं, वही तो पिताजी है।
और फिर दूसरी बात, अरे भाई हमारे माँ बाप हैं, हमारे भले के लिए तो करते हैं, और किसके लिए कर रहे हो हैं?
और पिता और गुरु में कितना अंतर है बताओ?
बिल्कुल एज it यही है। अगर किसी का मतलब हर किसी को गुरु तो मानना ही होता, सबसे पहले गुरु होते हैं माता पिता। अगर माता पिता को अगर आप अपने मन से नहीं मानते तो सेकंड आपका जो गुरु होता, जो गुरु वो होता जिसको आपको अच्छे रास्ते पे चलना सिखाया, उससे अच्छा गुरु उसे बोलते हैं, और गुरु उसे ही को मानना चाहिए आदमी को।
जी। Thank you very much sir, और कीप ब्लेसिंग यही चाहूँगा आने वाले समय में, और एक मिलियन सब्सक्राइबर पहुँचे हैं आपके और गोल्ड बटन आए है।
ये तो मुश्किल चांस है एक मिलियन। बाकी देखो हमारी कुछ नंबरिंग है, नंबरिंग ये है कि हमारे इंडिया इंडिया के अंदर ही जितने इंडिया से बाहर भी हैं, जितने एजुकेटिव बहुत कम है, तो ये हमारे कम ही रहेंगे, कोई इशू नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता नंबरिंग से। तो नंबरिंग है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता बिल्कुल भी, ठीक है।
हम्म हम्म
मेन ये काम करता है कि आप कितना अच्छा कंटेंट दे रहे हो दूसरे सामने वाले को, जिससे कोई अच्छी नॉलेज मिले उसे सीखने के लिए, जो उससे हमारे लिए वो बंदा पाँच मिनट दस मिनट बीस मिनट निकाले तो उसका बेनिफिट फ़ायदा होना चाहिए। मैं हर वीडियो में यही सोचता हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उनके लिए मैं क्या फ़ायदा कर सकता हूँ। अब एक ओप्पो ए थ्री एस है, ओप्पो ए थ्री एस है, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं। मैं ये चाहता हूँ कि मैं कुछ ऐसी चीज़ बनाऊँ कि अपने सब्सक्राइबर को Oppo A three S unlock करना विद यूएसबी से सिखाऊं, पर मेरे पास कुछ हो ही नहीं पा रहा, मैं कर ही नहीं पा रहा, बताओ क्या करूँ मैं।
आएगा आएगा सर, उसका समय भी आएगा। <laughs> Thank you very much. Okay, thank you guys.
तो मैं यही चाहता हूँ।
और आप देख रहे थे Devratn Agrawal चैनल।
अब हाँ, एक सवाल तो मेरा रह गया।
जी जी जी
ठीक है, आपकी अर्निंग तो बहुत अच्छी है, मुझे पता है। <laughs> दूसरी चीज़, आप Facebook से कितना कमा लेते हो?
जी।
Facebook हाँ।
Facebook से मैं सर, Facebook में अभी तक मैंने अपने चैनल, जो Facebook का जो पेज है, जो एक लाख सब्सक्राइबर है, उसको मोनेटाइज नहीं किया मैंने अभी तक।
अच्छा जी, मोनेटाइज नहीं किया।
नहीं, बिल्कुल नहीं किया, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है मोनेटाइज करने की, और ना ही मेरा दिमाग अब हर जगह से पैसा कमाना नहीं है। मेरा दिमाग हर जगह से आप प्रमोट करना है। मैं चाहता हूँ कि लोगों को जो गलतफहमी है, कुछ लोगों को, कुछ लोगों की वजह से AsiaTelecom को, वो ना रहे सिर्फ।
हाँ, वो तो देखो, नहीं देखो सर, ऐसा होता है, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है।
जी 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 जी
तो मैं मैंने पहले कभी नाम सुने थे, नाम क्या सुने थे इंस्टीट्यूटों के, कुछ ही नाम सुने थे, जैसे कोई बम्बई में है तो उनका नाम सुना, कोई दिल्ली में है तो दिल्ली में नाम सुना, चाहे कोई आपका कहीं और है तो वहाँ नाम सुना, कोई मतलब जब मेन मेन सिटी है वहाँ पे सुना। लेकिन आजकल हो क्या रहा, हमारी मेंटलिटी इतनी हो गई कि हमें इंस्टीट्यूट खोलना और स्टूडेंट पढ़ाने और प्रमोशन करवाना, बस ये ये अब मैं मेरा अभी एक, एक तरीका से पैशन बन गया।
बस।
पैशन कैसे बन गया कि भाई अब देखो, पैसा हर किसी को बुरा भी नहीं लगता और पैसा कोई वैसा दो नंबर का मतलब कोई करना भी नहीं चाहता, इन चीज गलत कामों को करना भी नहीं चाहता। कि अब हर कोई बंदा हमसे बोलता है कि सर हमारा प्रमोशन कर दो, उनसे हम पूछते हैं, चार सवाल करते हैं, चार बातें करते हैं, चार दिन का टाइम देते हैं, उन्हें देखते हैं, जब बात में बात करते हैं देखते हैं। कभी-कभी हमें भी ये लगता है कि हम अपने पैसे के लिए, हम अपने पैसे के लिए किसी दूसरे का बुरा ना कर दें। बुरा कैसे ना कर दें, हम जो वीडियो बना रहे हैं हमारी वजह से वो सामने वाला लुटना नहीं चाहिए, हम ये चाहते हैं। हम बाकी हम अपना पल्ला झाड़ के चलते हैं पहले ही कि भाई जो भी आप काम कर रहे हो अपनी श्योरिटी पे अपने उस पर करके चलो, लेकिन किसी का मुंह नहीं रोका जा सकता, किसी को नहीं किया जा सकता। आधे बंदे बोल देते हैं हम तुम्हारी वीडियो देखी, तुम्हारी वजह से हम वहाँ गए से ये देखा वो देखा और उसके बावजूद भी ये हो गया हमारे साथ में। तो बाकी ये चीज़ भाई आप इस वीडियो सोच समझ के कदम उठाओ, कोई भी चीज़ है, बहुत सारी चीज़ है।
ये तो चलती रहेगी आपके साथ। <laughs> क्योंकि आपको हर इंस्टीट्यूट में जाना है और किसी भी इंस्टीट्यूट को।
अब मतलब एक तरीका से मेरा पैशन सा भी हो गया कि भाई मैं भी देखूं कि दुनिया के अंदर चल क्या रहा है, मैं भी ये देखना चाह रहा हूँ कि हो क्या रहा है, मैं कि देखते हैं कि चलो क्या।
हाँ जी हाँ जी हाँ, तो ठीक है sir, thank you very much, Ram Ram, और मिलते हैं किसी ऐसी नई वीडियो में। और आपके कोई भी जवाब हैं तो आप कमेंट करें कीजिए, कमेंट करें और पिक करेंगे।
कमेंट करें, जरूर पिक करेंगे, देखेंगे। मैं भी इंतजार करूंगा कि वीडियो कब आए, मैं भी अपना इंटरव्यू देखूंगा।
जी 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 बिल्कुल। <laughs> पहली बार इंटरव्यू देखेंगे अपना। हाँ, thank you sir, okay, all the best.